नमस्कार गाईज, दोस्तों मैं हूँ मेगराज और आज किस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Vivo V20 Pro के बारे में, जो कि स्मार्टफोन बाविश्य में लोंच होने वाना है और दोस्तों लगबग दिसंबर के मनत तक याने दिसंबर के महीन तक लोंच होने के संबावन आ है तो इसकी फुल डीटेल्स में आज किस वीडियो में मैं आपको रिविव देने वाला हूँ तो इस वीडियो को आप कम्प्रिटली जरूर देखें तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो इसके साथ दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या फिर पहली बार आए हैं तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ किस वीडियो को लाइकन से जरू करें और अभी तक आपने मारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो नीचे दिख रहे हैं रेड गलर बटन पर क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरू करें तो चलिए सुरू करते हैं आज की वीडियो दोस्तों आपको अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें गंटे को दबाएं ओल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए तो दोस्तो बात करे जाए सबसे पहले इस स्मार्टफोन की डिस्पेले की इस स्मार्टफोन में जो डिस्पेले आपको देखने को मिल रही है वह 6.44 इंच है इसकी डिस्पेले आपको देखने को मिलेगी तो काफी शानदार स्माटफोन से और दोस्तों बात करी जाए इसके camera की सबसे पहले हम इसके back camera यहां फिर rear camera की बात करते हैं तो दोस्तों इसमें आपको triple camera इसका supports देखने को मिलता है जो कि 64 MP, 8 MP, 2 MP रहेंगी साथ ही selfie camera की बात करी जाए तो वो भी आपको dual selfie camera's देखने को मिलते हैं जिसमें 44 megapixel प्लस 8 megapixel के रहेंगे जो काफी बढ़िया है और दोस्तों बात करी जाए इसकी network capability की यानि network supportability की तो दोस्तों ये 5G internet को support करता है जो आपके लिए काफी शानदार है और दोस्तों बात करी जाए इस smart phone के battery backup की तो दोस्तों इसमें आपको 4000 image का battery backup देखने को मिलता है जो average huge के लिए बढ़िया है वेसे तो दोस्तों आप 5000 image या फिर 6000 image तक का भी smart phone ले सकते हैं काफी बढ़िया है smart phone साचकल market में available है लेकिन अगर आपको एक average huge के लिए लेना है तो आपके लिए काफी शानदार है फिलाल इस smart phone 5G है जो आपके लिए काफी बढ़िया है और दोस्तों बात करे जाए इस smart phone के other features की इसमें ले लेते हैं सबसे पहले इसके performance को performance में इसकी ram and internal storage को लेते हैं तो इसमें आपको 8GB की RAM और 128GB की ROM यानि internal storage देखने को मिलता है जो काफी शानदार है साथ ही आप इसे up to 256GB तक expect कर सकते हैं यानि memory card आप इसके अंदर लगा सकते हैं तो चलिए दोस्तों अब next feature को जानते हैं performance में सबसे पहले इसके chipset की बात कर ली जाए chipset की बात करी जाएं दोस्तों तो इसके अंदर आपको Qualcomm Snapdragon का 765G देखने को मिलता है जो काफी शानदार है और दोस्तों बात करी जाएं इसके graphics की तो इसमें आपको endino का 620 देखने को मिलता है जो काफी शानदार है और दोस्तो बात करे जाए इसके प्रोसेसर की तो इसके अंदर आपको OctaCore का 2.4 GHz का प्रोसेसर देखने को मिलता है जो काफी बढ़िया है साथ की इसकी Speed को Boost and Upgrade करने के लिए इसमें आपको Single Core का 2.2 GHz का प्रोसेसर लगाया गया है जो काफी शानदार है और दोस्तो इसकी Speed को काफी हद तक Boost and Upgrade करने के लिए Single Core का 1.8 GHz का प्रोसेस एकोर एक्स्ट्रा लगाया गया है जो भी आपके लिए काफी बढ़िया है अब बात करे जाए इस स्मार्टफोन की Price की क्योंकि स्मार्टफोन की Full Specification, Full Detail जानने के बाद हमारे मन में एक वो रताएगी इस स्मार्टफोन की Approximate Price क्या रहेगी दोस्तों expected price है क्योंकि actual price अभी तक मार्केट में आई नहीं है क्योंकि mobile अभी तक launch नहीं हुआ है जैसी ही mobile इंडिया के अंदर launch होगा तब इसकी actual price आपको देखने को मिलेगी अब दोस्तों देखते हैं कि Smartphones कब तक मार्केट में आ सकता है तो दोस्तों यह December मन्त में आने की संभाव दोस्तों यह स्मार्टफोन में आने की संभाव ना है तो देखते हैं कि जैसे ही ur smart phone जाता है इसकी चैनल सब्सक्राइब नहीं कराए फ्रेंड तो इस वीडियो को लाइक और सेर करें चैनल को सब्सक्राइब करें थेंक यू वाचिंग इन दिस वीडियो